नमस्कार तो ये देखे आग जो हम सबजी बनाने जा रहे हैं उसको आपका कोड़ा या तो कंटोला दोनों बोल सकते हैं आयूरवेद में इसको बहुत ही लावकारी बताया गया है बोला जाता है कि इसमें बहुत ज़्यादा फाइबर्स होता है आयरन होता है और जो कैंसर प बहुत ही मज़ेदार होती है तो आज हम इसको बनाएंगे कोड़ा का फ्राई एक बार आपसे बोलना चाहेंगी कि आप जरूर इसको ट्राय करिएगा और अपना अनुपों हमारे साथ सेयर करिएगा तो सबसे पहले देखे यह दिखने में कुछ करेले जैसा होता है पर इस गोल गोल काट लिया है और इसका हम भुंजरू बनाएंगे आप चाहें तो इसको अपने सेफ के अनुसार जैसे भी सेफ चाहें आप कट कर सकते हैं यहां पर हमने ले रख है दो ओनिया और इसमें कट कर लिया है एक मिर्ची तो चलिए बनाना सुरू करते हैं तो फ्रेंस क कर दो दाल दिनों का विकाटिका यहां व्ली मसाला आधा टेबलिसम्पवून लाल विच पॉस्पवाडर अगर आप पारी बना रहे हैं आपको मसाले पतल डालिए नहीं पसंद तो मट डालिए यह भी अच्छे से हमने भून लिया है मसाले भी अच्छे से बहुत जादा भून चुके हैं डाल देंगे हम कटे हुए ककोडे को ककोडे बहुत इस्वाधिस बन के रेडी होंगे यह दिखे हमें डाल दिया ककोडे को अब चलीए इसको हम हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं आपसे बोलना चाहेंगे कि एक बार आप इस तरह से जरूर से बना के प्राइ करिएगा यह healthy होने के साथ साथ ना बहुत ही स्वादिश्ट रहता है यह तो चलिए इसको अच्छे से mix कर लेते हैं हम इसे पांस में तक अच्छे से fry करेंगे इस फैंस इसमें डाल देंगे नमक नमक आप अपने सारुने शार सम और ज्यादा कर सकते हैं और बहुत अच्छे से इसको हम चलाते रहेंगे और गैस की फ्लेम प्राइन चेट करते रहेंगे पानी के प्रयोग हमें बिल्खुल भी नहीं करना है तो चलिए इसको ध्ख देते हैं और बीच बीच में इसे हम पकने तक प्राई होने तक चिर्ट करते रहेंगे सब्जी को देख लेते हैं इसको हमने 10-15 मिनट तक पगाया है और यह देखिए यह पकने के बाद कुछ ऐसी दिख रही है और जब भी आप अगर इस तरह की सब्जी बनाते ना तो जो रोती ब रोती बनाईए और बिल्कुल कड़क बनाईए उस सब्जी के साथ मतलब भी सब्जी के साथ रोती का बहुत ही अच्छा स्वाद आएगा तो अब एक प्रेट में हम निकाल लेंगे और खाने के लिए बिल्कुल रेडी हो चुकी है अगर आपको यह वीडियो किसी भी भी बीड़ी वीडियो के साथ में अगर जाएगा आएगा तो अच्छा से अब एक बाल ले उके लेडिक बहुत है वीडियो कि बीडियो किसी भी साथ में खाने हो जुदाऊ आता है।